चलिए गाइस, सो हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं, नई यूनिट को स्टार्ट करें उसके पहले मैंने कुछ ऑब्जर्वेशन किया है आपकी लास्ट परफॉर्मेंस से रिलेटेड, जो मैंने आपका एक लाइव मॉक टेस्ट लिया था और जिसमें कुछ स्टूडेंट जो बिलो थर्टी भी हैं, जो बिलो फिफ्टी हैं, उनके लिए एक सीरियस कंसर्न ये है, मैं आपको लाइव एग्जांपल के थ्रू बताऊंगा, मतलब कि आपने क्या गलतियां की हैं जो नहीं करना है, और जिनका स्कोर सिक्सटी सेवेंटी भी है वो भी कुछ गलतियां कर रहे हैं ऐसी। तो मैं स्पेसिफिकली ऐसे स्टूडेंट जिनका परफॉर्मेंस बहुत ही पुअर रहा है सिमुलेशंस में, उनके बारे में आज डिस्कस करूंगा। मैं सबका परफॉर्मेंस देख रहा था, अभी दीपांजलि का भी देख रहा था, लेटेस्ट मैंने सबके परफॉर्मेंस देखे हैं जिन लोगों ने मुझे सॉफ्टवेयर भेजे हैं। लेकिन मैं स्पेसिफिकली कुछ परफॉर्मेंस को हाईलाइट करना चाहूंगा। ये पच्चीस परसेंट परफॉर्मेंस को मैं हाईलाइट करना चाहूंगा कि इस, ये सबसे लोएस्ट परफॉर्मेंस है, हो सकता है मेरी नजर में। अब इस परफॉर्मेंस को डिस्कस करने का पर्पस आप सभी के सामने जो भी स्टूडेंट है उनके लिए भी कि ये काम आपको क्यों नहीं करना है जो इन्होंने किया। सबसे पहले ये क्वेश्चन इन्होंने गलत किया कि accepting material gift from the client. मैं आपसे पूछता हूं, क्लाइंट से आप गिफ्ट रिसीव करते हैं, किस प्रकार की इंडिपेंडेंस इंपेयर होती है? क्या फैक्ट वाली या अपीयरेंस वाली? तो ऑब्वियस सी बात है, अपीयरेंस वाली कौन सी होती है? गगन आई गए हैं क्लास में। अपीयरेंस जो थर्ड पार्टी की नजर में हो। तो अब देखो, अगर आप गगन ऐसा लिख रहे हैं कि accepting the material gift mind, mind मतलब फैक्ट, तो ये तो हो ही नहीं सकता। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं lack of understanding of provision ही है। तो अगर इस प्रकार की गलती आप करेंगे तो सीपीए तो बिल्कुल नहीं बनने वाले कभी भी, ये फैक्ट है। मतलब सबसे पहला काम, जिनका स्कोर फिफ्टी के नीचे है उनका सबसे बड़ा ब्लंडर ये है कि उन्होंने लेक्चर को अच्छे से समझा ही नहीं। सबसे बड़ा ब्लंडर, उसका लाइव एग्जाम्पल ये है कि आप गिफ्ट, गिफ्ट क्लाइंट से एक्सेप्ट कर रहे हैं और उसको फैक्ट बता रहे हैं, तो कहीं ना कहीं lack of understanding of provision है। तो पहली गलती तो ये होती है। तो ये गलती की जो कैटेगरी है वो लोएस्ट लेवल वाली गलती, ये गलती नहीं होना चाहिए। तो अगर हम गलतियों को कैटेगराइज करें जो आपको नहीं करना है फ्यूचर में, तो जो नंबर वन गलती जो बच्चे करते हैं, जो सबसे लोएस्ट लेवल, मतलब ये इसको सिली मिस्टेक नहीं कहेंगे, ये है कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट की अंडरस्टैंडिंग जो कि बिल्कुल बेसिक लेवल वाला है वो भी नहीं है, अगर इस प्रकार की गलती आपने करी है। अब मुझे बताओ इस, इस पॉइंट को आप में से कितने स्टूडेंट ने ईमानदारी से गलत किया था, वो जरा हैंड रेस करें जिन्होंने इस पॉइंट को गलत किया है, मैं जानना चाहूँगा ईमानदारी से वो अपना हैंड रेस कर दें कि सर हमको ये, इसमें एक तो सामने गगन थे जिनका सॉफ्टवेयर मैंने ओपन किया है, दर्शन भी थे, तो दर्शन और गगन, आपकी सबसे बड़ी गलती यही है कि आप प्रोविजन को ही नहीं अंडरस्टैंड कर रहे। जब साफ लिखा है कि गिफ्ट, तो आपको पहले तो यह समझना पड़ेगा कि फैक्ट और अपीयरेंस के बीच में डिफरेंस क्या है। तो ये गलती करने वाले जो कैटेगरी है सबसे, और एक जो सबसे बड़ी गलती और जो कर रहे हैं बच्चे, ये जो है हाई लेवल ऑफ गलती है। ये अब सबसे लोएस्ट के बाद सबसे हाई लेवल ऑफ गलती, मतलब ये गलती हो सकती है, मतलब ये कोई भी कर सकता है। उस कैटेगरी में मालूम है कौन-कौन फॉल होते हैं। अब जैसे आपके सामने ये क्वेश्चन आया, being free from any obligation to the client, क्या लिखा है कि आपके ऊपर कोई भी ऑब्लिगेशन नहीं है, नो ऑब्लिगेशन, ये लिखा है ना। तो बताइए अगर कोई ऑब्लिगेशन नहीं है, अभी हम नॉर्मल बात कर रहे हैं प्रोविजन क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से, कोई आपके ऊपर ऑब्लिगेशन ही नहीं है तो इंडिपेंडेंट इंपेयर होगी या नहीं होगी? पहला क्वेश्चन तो मेरा आपसे यही है। तो आपके दिमाग में तो यही आना चाहिए कि sir independent should not be impaired. तो आप मुझे बताइए, ऑब्लिगेशन नहीं होने के कारण एक फैक्ट वाली तो सीधे बाहर हो जाती है कि ऑब्लिगेशन नहीं है तो ये तो होना ही नहीं चाहिए। देखो कितनी बड़े, ये कितनी बड़े लेवल की मिस्टेक है कि माइंड तो हो ही नहीं सकता सर, क्योंकि ऑब्लिगेशन ही नहीं है तो माइंड वाली कहाँ से आ जाएगी। तो अब बचता दो चीजें, तो क्या ऑब्लिगेशन नहीं है, क्या दूसरे किसी प्रकार की इंडिपेंडेंस इंपेयर हो सकती है अपने पर, कि आपके ऊपर कोई ऑब्लिगेशन ही नहीं है तो ऑब्लिगेशन नहीं है तो कहीं ना कहीं हम फैक्ट में नहीं है तो अपीयरेंस में तो हो सकते हैं ना। तो अब आप यहाँ पे फंस जाते कि यहाँ पर अपीयरेंस लिखें या not related to. तो क्वेश्चन को पहले ध्यान से पढ़िए, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, inspire public confidence, a auditor must have not only independent of mind but also independence in appearance. Select from the option list provided whether each issue is related to independence of mind or independence in appearance or not related to independence of the auditor. क्या कोई ऑब्लिगेशन नहीं तो हम ये कह सकते हैं कि ऑडिटर पूरी तरीके से इंडिपेंडेंट हो गया, ये पूरी तरीके से कह सकते हैं क्या?
हम ये नहीं कह सकते, हमें ये भी सोचना पड़ेगा कि यार इसका ऑप्शन ये भी हो सकता है, अपीयरेंस भी हो सकता है कि कहीं उसके पास अपीयरेंस वाली तो नहीं आ गई। लेकिन यहाँ पर आपके दिमाग में ये जो वर्ड है not related to, मतलब जिसका इंडिपेंडेंट से कोई सीधा संबंध नहीं है, उसमें से कौन सा आपको दिख रहा है इन दस पॉइंट में से जिसका आपको लगता है कि इंडिपेंडेंट से कोई लेने, लेना देना नहीं है दूर दूर तक। कॉम्पिटेंसी का इंडिपेंडेंसी कोई लेना देना हो सकता है क्या कॉम्पिटेंसी का? तो यहां लिखा बीइंग एडिक्वेटली ट्रेंड, तो आप ये क्यों नहीं पढ़ रहे कि अगर मैं एडिक्वेटली ट्रेंड हूं तो क्या मैं मेरी माइंड या तो सीधी बात है यहां पर कोई लेना देना नहीं। तो आपको पहले ये भी ध्यान रखना पड़ेगा क्वेश्चन को करते समय। बहुत सारे स्टूडेंट, अगर आपको कोई पॉइंट नहीं समझ में आ रहा है तो उसके ऊपर थोड़ा सा सोचो तो सही। अब ये जैसे लिख रहे हैं एडिक्वेटली ट्रेंड, तो इसका इंडिपेंडेंट से क्या लेना देना कि आपके अगर आपके में इंटेलिजेंसी है, आपके में आपके पास कॉम्पिटेंसी है, तो फिर इंडिपेंडेंस तो इंपेयर का कोई लेना देना ही नहीं है यहां से। तो कई बार क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़कर, अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं समझ में आ रहा है, give your time at least in a practice. अब मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं, एक क्लाइंट में मेरा डायरेक्ट फाइनेंशियल इंटरेस्ट है, एक क्वेश्चन था इसी में, क्या क्लाइंट की इंटीग्रिटी लैक हो गई है, यस और नो? मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूं। गुरनू ने लिखा यस, अगर मेरा क्लाइंट में डायरेक्ट फाइनेंशियल इंटरेस्ट है, क्लाइंट की इंटीग्रिटी लैक हो गई है क्या? मेरा आपसे क्वेश्चन है। अब आप देखो एक क्वेश्चन था यहाँ पे, चौथा नंबर का क्वेश्चन, जाते हैं, एक क्वेश्चन था, इसमें कौन सा है जिसमें डायरेक्ट फाइनेंशियल इंटरेस्ट ये है। जैसे अब जैसे देखो मनमोहन ने इस क्वेश्चन के अंदर इंटीग्रिटी डाल दिया, क्या लिख रहे हैं पार्टनर, आप ध्यान से क्वेश्चन ही नहीं पढ़ रहे, क्वेश्चन की सिचुएशन का ही एनालिसिस नहीं कर रहे। A partner is a member of a country club that is a potential new client, वो उसका न्यू क्लाइंट हो सकता है CPA. The firm has decision making power, कौन किसके पास है? The partner has a financial decision making power at the club. तो उस पार्टनर के पास एक डिसीजन मेकिंग पार्टनर है, उस पार्टनरशिप फर्म का वो पार्टनर है, भले वो खुद main partner, main engaging partner नहीं है, बट उस पोजीशन पे तो है ना कि वो फाइनेंशियल, तो इंटीग्रिटी वाला क्वेश्चन तो हो ही नहीं सकता। अब आपको यहाँ पे छाटना था, तो ये तो श्योर है कि हम इसका ऑडिट एक्सेप्ट नहीं कर सकते, तो एक्सेप्ट वाले तो सीधे बाहर हो गए। अब ये तीन चीजें हैं, the firm can not accept the country club as a new client because the client lack of integrity. तो क्या लेना देना यार इसमें, क्लाइंट ने कहां से इंटीग्रिटी लैक कर दी है? क्या क्लाइंट चोर है क्या? अगर मैं उसमें शेयर खरीद, शेयर खरीद के रखता हूं तो क्या क्लाइंट की इंटीग्रिटी पे क्वेश्चन करूंगा? तो सर ये तो वैसे ही बाहर हो गए। अब यही दो बचे थे, तो एनालाइज आपको करना था कि फाइनेंशियल इंटरेस्ट होने से the firm can not accept the country club new client unless it include disclosure. तो क्या डिस्क्लोजर देने भर से काम हो जाएगा? तो ये भी नहीं हो सकता, ये तो हो ही नहीं सकता ना। The firm can not accept the country club as a new client unless it include disclosure. क्या डिस्क्लोजर देने भर से मैं एक्सेप्ट कर लूंगा तो बचता क्या था? The firm can not accept the country club as a new client due to the lack of independence and objectivity. तो अगर इस टाइप के क्वेश्चन हम मनमोहन गलत करेंगे तो इसमें तो आपको कोई सुधार ही नहीं पाएगा। तो आपके पास सॉल्यूशन भी हैं, लेकिन सॉल्यूशन के साथ साथ आपको दिमाग लगाना है। और जिनका स्कोर 65 से नाइनटी, अ, 65 था, अबव 65, जैसे कि दीपांजलि, ये तो मैंने बिल्कुल लोएस्ट लेवल वालों की बात करी, लोएस्ट लेवल जो बिल्कुल इस प्रकार की गलतियां कर रहे हैं, जिनका स्कोर 50 से भी कम था। लेकिन जो स्कोर 65 है वो 80 पे पहुंच सकते थे। 65 से 80 वालों की जो गलती है, जैसे ये 65 है, अगर इनके सिमुलेशंस को रिव्यू किया जाए तो इनकी गलती जो पहले इसमें ये हो गई कि इन्होंने थोड़ा सा जल्दबाजी की है, 5% इनका स्कोर जल्दबाजी के कारण है। अगर मैं देखूं, एक पर्सन किसी कंपनी का इंटरनल ऑडिट कर रहा है तो तीसरा पर्सन क्या सोचेगा, ये क्यों नहीं सोच पा रहे हैं आप? तीसरा पर्सन क्या सोचेगा? तो आपने एक क्वेश्चन को सफिशिएंट टाइम देना है। आप क्या कर रहे हैं, धड़ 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 धड़, ये चार के चक्कर में गलत करते जा रहे हैं। तो ये 5% तो आपके ऐसे कम हो गए, मतलब 66 से 71 पे आप पहुंच जाते। तो अगर ये क्वेश्चन आपने सही किया है, मतलब इस क्वेश्चन को सही करने के कारण मैं आपको ये अश्योर कर सकता हूं कि आपका एग्जाम में 80 तो आ जाएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन हर जिसने भी पूरा सही किया है, जरा क्लास में कितने बच्चे थे जिन्होंने ये पूरा क्वेश्चन सही किया है फर्स्ट टाइम में, मैं सेकंड थर्ड टाइम की बात ही नहीं कर रहा हूं।
फर्स्ट टाइम में सही करने वाले कितने बच्चे थे क्लास में जिनको पूरा का पूरा सही था? नवनीत। तो आपने बहुत टेक्निकली सोचा इसमें, ऐसा नहीं कि तुक्के में गेस वर्क में ये सही इसलिए नहीं हो सकता था क्योंकि यहाँ पे एक ऑप्शन नहीं थे। कितने ऑप्शन थे? एक, दो, तीन, चार, मतलब आपको एक तरीके से सोलह चीजों का एनालाइज करना था। तो ये क्वालिटी आपके अंदर है कि आप इस प्रकार के क्वेश्चन को सही कर रहे हैं, मतलब आपका बेसिक तो स्ट्रांग है, इंटरप्रिटेशन स्किल ठीक है, अच्छे लेवल की है। दूसरी अगर हम बात करें, ये क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए एक अलग प्रकार की स्किल चाहिए, this is called document review. जब कभी भी डॉक्यूमेंट रिव्यू आ जाता है, डॉक्यूमेंट रिव्यू आपको बहुत सारे देखने को मिलेंगे। ये क्वेश्चन भी आपका ऑलमोस्ट एट्टी परसेंट सही था। अब इस क्वेश्चन में ऑप्शन में क्या था? Inclusion a clause of engagement letter providing for member indemnification by the client. क्या पूछा है? इंडिपेंडेंस का क्या लेना देना है बताइए? क्या क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? इंडिपेंडेंस। आपने क्वेश्चन को ही मिस इंटरप्रिटेट कर लिया। दूसरे रीजन से आप भले एक्सेप्ट ना कर पाए, पर independence is not the solely reason. आपको यह भी पता करना है कि इस क्वेश्चन में आपसे केवल इंडिपेंडेंस से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है और इंडेमनिफिकेशन के कारण इंडिपेंडेंस का कोई रिलेशन नहीं, कहीं नहीं पढ़ाया मैंने आपको, कहीं पढ़ाया हो तो बता दो। तो कहीं ना कहीं हमें जब बहुत सारे एक साथ क्वेश्चंस करने होते हैं तो हम जल्दबाजी कर देते हैं। तो एक जल्दबाजी के कारण आपके, मेरे को लगता है स्पेसिफिकली दीपांजलि, जो स्कोर 75 के ऊपर पहुँच जाता अगर आप समय लेते। मुझे बताइए कितने मिनट में कर लिया था आपने ये चारों सिमुलेशंस? अगर मैं इसमें देखूँ यही समय आ जाएगा ना। आपने इस सिमुलेशंस को सॉल्व करने के लिए समय तो काफी अच्छा लिया है देखा जाए तो। नहीं, अगर हम देखें thirty eight minutes, thirty eight minute it's sufficient. अब अब की बार आप लोग एक काम करेंगे, वो मैं आपको लेटर ऑन बताऊँगा। तो एक तो मेरा जो ये ऑब्जर्वेशन था आप लोगों के प्रति कि अब उसके बाद जो आपने गलतियाँ कर दी हैं उसकी नोट्स आपको बनाना है। अब जैसे ये था इंटेलेक्चुअली ऑनेस्ट, अगर हम इंटेलेक्चुअली ऑनेस्ट नहीं है तो सबसे पहले एलिमिनेट करना तो सीखिए। जिन बच्चों ने इसको अपीयरेंस डाल दिया, वो यही नहीं सोच रहे कि थर्ड पार्टी क्या सोचेगी, थर्ड पार्टी का तो यहाँ लेना देना नहीं, वो तो बाहर हो गया, इनका डाउट यहीं पर आना चाहिए था इन दोनों में से। तो कई बच्चे इंपेयरमेंट इसमें डाल रहे हैं। मतलब कहीं ना कहीं सिमुलेशंस को सॉल्व करने के लिए जो स्किल चाहिए वो तीन चार आप में मिसिंग दिख रही है कुछ बच्चों में जिनका स्कोर पच्चीस परसेंट से कम है, मतलब जो फोर्टी के नीचे है, मैं कहूँ फोर्टी परसेंट के अगर आप बिलो हैं तो आप बिल्कुल कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग आपकी है ही नहीं। सिक्सटी वाले जो हैं वो बहुत ज्यादा हरी में हैं, या मैं कहूँ रीडिंग प्रॉपर नहीं कर रहे हैं, रीडिंग स्किल उनको इंप्रूव करनी पड़ेगी। बिलो चालीस, मतलब चालीस से पचास वालों की कैटेगरी तो मेरी नजर में ये है, जो मैंने ऑब्जर्व किया आपके सारे के सिमुलेशन देखे, चालीस से पचास वाले लैक ऑफ कॉन्सेप्ट, और अगर फिफ्टी टू सेवेंटी कर लूं, उनकी दो तीन चीजें हैं। एक तो रीडिंग नहीं कर रहे वो प्रॉपर, और सिम्स को बहुत जल्दी में भी करने की कोशिश कर रहे हैं कि एक पॉइंट के ऊपर तुरंत क्लिक कर देना, सेकंड पर्सपेक्टिव नहीं सोच रहे। मतलब मेरा ये भी ऑब्जर्वेशन है कि यार वो दूसरा पर्सपेक्टिव उनके माइंड में क्यों नहीं आ पा रहा, वो एक अपने आप को रिजिड अप्रोच में लेकर चल रहे हैं। अब सेवेंटी टू एट्टी, सेवेंटी फाइव से एट्टी वालों के लिए भी एक स्किल ये ध्यान देना है कि सर हमारा तो टारगेट है एट्टी फाइव के ऊपर, तो जो सेवेंटी फाइव से एट्टी वाले कौन है जरा पहले हैंड, हैंड रेस करें, क्लास में आए नहीं आए। गुरनूर सेवेंटी, गुरनूर कितना था अपना स्कोर? तो सेवेंटी परसेंट से एट्टी परसेंट वालों ने एक तो एमसीक्यू की तगड़ी प्रैक्टिस करी है, मतलब ये फैक्ट है कि इनकी जो प्रैक्टिस थी वो एमसीक्यू में दो सौ परसेंट है, not hundred percent, उन्होंने दो सौ परसेंट की। मानते हो कि नहीं मानते हो? पहला काम तो उन्होंने ये बहुत अच्छे से किया है। दूसरा काम इन्होंने कहीं ना कहीं नोट्स भी बनाए, नोट्स मेकिंग की है, ये काम तो उन्होंने पक्का किया है, तभी सेवेंटी से एट्टी परसेंट आए, अदरवाइज नहीं आ सकते। क्या मैं सही बोल रहा हूं? तो गुरनूर बोल रहे हैं यस सर। युगल प्रधान तुम्हारा भी सेवेंटी फाइव परसेंट आया, तो कहीं ना कहीं तुमने भी एमसीक्यू पे बहुत ध्यान दिया होगा। अब सर नाइन्टी परसेंट तक अगर हमें पहुंचना है तो उसकी एक ही स्कीम है, इसके लिए आपको रिसर्च भी करनी पड़ेगी। रिसर्च, अब रिसर्च का मतलब क्या होता है? गूगल देवता।
gleim की बुक्स, मेरे नोट्स के साथ साथ gleim की बुक्स को भी एक बार पढ़ना पड़ेगा। तीसरा, एमसीक्यू के रॉन्ग पॉइंट के रॉन्ग पॉइंट जो हुए आपके, रॉन्ग पॉइंट्स के नोट्स। अगर आपको 90% पे पहुँचना है तो एक तो रिसर्च करनी पड़ेगी। कोई टॉपिक में अगर आप वीक हैं, कोई चीज में आपको हल्का सा भी कंफ्यूजन है तो उस पर गूगल पे थोड़ा सा एक आध घंटा रिसर्च कीजिए, आप 90 पे पहुँच जाएँगे। gleim की बुक्स को भी आपने रीड करना है, एमसीक्यू के रॉन्ग पॉइंट्स के नोट्स बनाने हैं, और last but not the least, reading of sims में आपको होल टाइम को कंज्यूम करना है, होल टाइम, जो कि आप में से किसी ने नहीं किया। पूरे समय को कंज्यूम करना है। ये 99% लोग नहीं करेंगे जल्दबाजी के कारण, मैं आपको पहले बता रहा हूँ। मुझे बताइए, पूरा टाइम कंज्यूम किया था गुरनूर अपन ने? पूरा टाइम जितना आपको gleim टाइम अलॉट करता है, 75% वाले नहीं किया होगा। तो अगर आप ये टाइम कर लेंगे, पूरा समय से करेंगे कि हमने एक, जैसे 4 सिमुलेशन हैं, अब आपको पूरा 1 घंटा मिलता है ना, इसमें 1 घंटा 12 मिनट, कितने मिनट मिलते हैं अजमा के देखें कितने मिलते हैं, हम इसको डिस्कार्ड कर देंगे। 1 घंटा 12 मिनट, क्वेश्चन वही आएँगे, लेकिन अब दोबारा इसको नहीं करना है, ऐसा तो नहीं कि कोई नए क्वेश्चन आ जाएँगे, क्वेश्चन वही है। अब आपका 90% स्कोर तभी आएगा। अब इसको अभी नहीं मत करना, अब ये सेकंड टाइम रिवीजन होगा जब पहला, पहली बार आपका कोर्स फिनिश हो जाएगा, अभी बिल्कुल करने की जरूरत नहीं है। तो आपको ये पूरा समय लेना चाहिए। और एक काम ये करना चाहिए कि स-, सबसे पहले कोशिश कीजिए कि सरल सरल क्वेश्चन के लिए टाइम अलॉट कीजिए। जैसे ये क्वेश्चन है, 10 क्वेश्चन 10 पॉइंट है, आपको कसम खा लेनी कि 12 मिनट से पहले नहीं करेंगे, 15 मिनट से पहले नहीं करेंगे, 20 मिनट लेंगे, 20 मिनट से पहले जाना ही नहीं, क्योंकि आप उस क्वेश्चन को एनालाइज करोगे ना, सोचोगे ना यार अब आपको नहीं बन रहा है। बीइंग इंटेलेक्चुअली ऑनेस्ट, अभी आने वाले समय के लिए बता रहा हूँ, अभी अगले जो तीसरे पार्ट के सिमुलेशंस करेंगे तो आप सोचो, give time to yourself, give time to your mind कि वो उस थॉट को आपके दिमाग में लेकर आ सके। माइंड की पावर बड़ी खतरनाक है, माइंड बिना सोचे रह ही नहीं सकता। एक कोई व्यक्ति है ऐसा इस क्लास में जो बोले सर मैं बिना सोचे रह सकता हूँ, मेरे मन में कोई थॉट ही नहीं आएगा, कोई हो तो मुझे बता देना बेटा। कोई भी व्यक्ति नहीं हो सकता, वो स्वामी विवेकानंद जी हो सकते हैं बस, कि बिना थॉट। तो जब आप यहाँ पर बैठोगे तो आपका माइंड अपने आप थॉट थ्रो करेगा कि अरे यार क्या हो सकता है, सोचने की कोशिश करोगे, एनालाइज, तो आप you are taking time. इससे दो फायदे होंगे आपको।
आपकी जो इंटेलेक्चुअल थिंकिंग है वो बढ़ जाएगी। आप क्वेश्चन की लाइन को बारीक से बारीक पढ़ोगे, जैसे देखो पूरा ध्यान से पढ़ो, आपको पूरा सवा घंटा यूटिलाइज करना है। पूरी कोशिश भी करोगे तो भी एक घंटे के एक घंटा ले लोगे, लेकिन उससे पहले नहीं होगा। तो अगर आपको 90 स्कोर करना है, जल्दबाजी मत करना। 75 से 90 के बीच की जो दूरी है वो जल्दबाजी के कारण है। तो I guess आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस थोड़ा सा तो बढ़ा होगा आपका 75% वालों का, कि नहीं बढ़ा? पहली बार में स्कोर लाकर 75%। तेजल सोनी अपना स्कोर कितना था? आप अमेरिका से हैं तो अमेरिका वालों से पूछ लें कितना स्कोर था अपना। तो क्या गलती की आपने, आइडेंटिफाई हुआ अपने को? नवनीत, अपन ने ऐसा क्या किया कि अपना पहला स्कोर 80% था? मैं तुमको वापस से अनम्यूट करूंगा, मैं जानना चाहता हूं तुमने ऐसा क्या किया।
सर मैंने मोस्टली एमसीक्यू सारे किए थे और उसका स्क्रीनशॉट लेके एक्सेल शीट में डाला और जो जो चार आंसर थे सर जो गलत थे उनको भी मैंने ऑब्जर्व किया।
हम्म।
और उसके बाद मैं
पहली बार में आपका स्कोर I guess 90 नहीं था, पहली बार में आपका स्कोर 80 है I guess simulation.
yes sir yes sir. I think पहले मैंने नोट्स सर जो एमसीक्यूज पे बनाए थे जो राइट थे उनके ऊपर भी मैंने बनाया क्योंकि आप कई बार जो ए बी सी डी से भी कई चीज़ें सीख सकते हैं। उसके बाद मैंने सेकंड एक्सेल शीट ली उसके अंदर मैंने अपने नोट्स बनाए।
हम्म।
अम, तो वो मुझे काफ़ी हेल्प किया जैसे सिम्स में मेरे जो
और एक मुझे ये बताइए, एलिमिनेशन टेक्निक का कितना यूज है? एलिमिनेशन करना आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए? सिमुलेशंस में भी ये नहीं हो सकते।
सर एलिमिनेशन वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ऑडिट सर सबसे ट्रिकी लैंग्वेज है उसकी क्योंकि आपको क्योंकि आप कई क्वेश्चंस देखेंगे जैसे मेरे मैंने दो तो एलिमिनेट बड़ी जल्दी से कर देता हूँ पर उसके बाद जो बाकी दो होते हैं वो बड़े क्लोज होते हैं आपको लास्ट लाइन तक आपको पढ़ना पड़ता है।
यस।
एंड आपके जो लास्ट वर्ड आप लास्ट सेंटेंस में पढ़ते हैं तो then it definitely helps you. और वो ही था सर मेरे नोट्स में रिवाइज भी करता हूँ I think that helps sir.
मुझे नवनीत थोड़ा सा ये भी बताओ, तुम
हाँ जी सर.
जब तुम दो किसी क्वेश्चन में कंफ्यूज हो जाते हो तो तुम ये मानते हो कि नहीं कि अगर हम ज्यादा समय देंगे तो हमारा माइंड अपने आप उसका सॉल्यूशन कहीं ना कहीं दे ही देता है?
Yes sir yes sir I agree sir.
मतलब मेरा मानना है सिक्सटी सेवेंटी परसेंट टाइम तक आपका माइंड जो है आपको सही कंक्लूजन तक लेकर आ जाएगा।
Yes sir आपके लेक्चर्स भी सर हेल्प करते हैं प्लस मैं gleim की बुक भी रीड करता हूँ क्योंकि gleim की बुक को हाईलाइट करना अंडरलाइन करना सर उसको दोबारा पढ़ना कई बार आप अ, जब किसी ने मुझे बताया था कि जब आप एमसीक्यूज कर रहे हो तो पहली बार आप उसको पढ़ें तो आपको शायद समझ नहीं आया आप दूसरी बार उसको पढ़ें और maybe third time if you can do it that will be really helpful.
हाँ, बहुत अच्छी बात बोली। मैं ये इसको रिकॉर्ड भी कर रहा हूं, वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है। ये बात ध्यान रखिए कि आप क्वेश्चन को भी दो बार पढ़ें, आप सॉल्यूशन को तो पढ़ते हैं चार ऑप्शन को, आप क्वेश्चन को दो बार नहीं पढ़ते कई बार।
आपको क्वेश्चन को भी दो बार पढ़ना चाहिए। अगर किसी, देखिए कुछ क्वेश्चन तो आपके स्ट्रेट फॉरवर्ड हो ही जाएंगे ना बेटा, साठ परसेंट क्वेश्चन तो आपके स्ट्रेट फॉरवर्ड हो जाने वाले हैं जिसका आपको पता है। असली लड़ाई तो चालीस से अस्सी के बीच में लाना, सिक्सटी तो आपको आना शुरू हो जाएंगे। मेरी क्लास पढ़ के साठ तो सबके आ जाएंगे। अभी आप, अभी आपको मैं बोल दूं ना, मेरे लेक्चर को एक बार कान में लुक के सुन लो और सीपी की एग्जाम दे दो, साठ नंबर आ जाएंगे। मैं आपको आज लिखने की गारंटी दे रहा हूं। ये मेरे से लिखवा लो कि आप कुछ भी प्रैक्टिस मत करो, आजमा लेना कि आप केवल कोरा चले जाओ, सारे लेक्चर सुनने के बाद पचास से साठ आपके आ जाएंगे। लेकिन पंद्रह परसेंट एक्स्ट्रा लाने के लिए दो बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिक है। सबसे पहली, read question twice. Read MCQ में जो आ रहे हैं उसको भी ट्वाइस पढ़िए, मतलब दो दो तीन तीन बार जिस जगह आप स्ट्रगल कर रहे हैं, अगर आप ये अपनी ड्यूरिंग the practice he habit बना लेंगे तो वो आपके काम आएंगे। और एक और इंपॉर्टेंट बात, मेरे लेक्चर को जितनी बार आप कान में सुने आपको फायदा उतना होते जाएगा, स्पेशली ग्रेजुएट स्टूडेंट को, क्योंकि मैं चीख चीख कर बोलता हूं कि इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, ये लाइन इंपॉर्टेंट है, इसको हाईलाइट कर लेना। आप देखना मेरा पैटर्न ऑब्जर्व करना ऑडिट में। और परवेज ने सही लिखा थर्टी परसेंट सर एलिमिनेशन। तो क्या कंक्लूजन निकलता है? चार पॉइंट्स आज जो मैं ये लिखने जा रहा हूं कि सर हमें ये काम हंड्रेड परसेंट करना है। पहला ये पॉइंट आप लिख लेना बेटा, रीड क्वेश्चन टू टाइम्स। अगर आपको किसी क्वेश्चन में डाउट है, रीड ऑप्शन टू टाइम्स और नॉकआउट पंच, दो नियर सॉल्यूशन को आइडेंटिफाई करिए और उन दो उन दो के ऊपर बहुत ध्यान से कोशिश कीजिए और फिर उसके ऊपर आंसर दीजिए। इससे आपका अस्सी परसेंट स्कोर आना श्योर शॉट हो जाएगा अगर आपने ये प्रैक्टिस कर ली। और जब आपके एक बार अस्सी परसेंट आने लगेंगे तो आपका माइंड इतना स्ट्रांग हो जाएगा कि ऑटोमेटिकली आपका स्कोर पचासी के ऊपर पहुंच जाएगा। ये मेरा ऑब्जर्वेशन, ये टेक्निक्स हैं, ऐसे नहीं होगा। और चौथी बात, जो लेक्चर हैं उसको आप ऑडियो लेक्चर के रूप में कान में जरूर सुने। Read my notes also as well as Gleim book. Gleim की बुक से आपको एक फायदा होगा, आपको टेक्निकल लैंग्वेज आसानी से समझ में आ जाएगी। ये छह पॉइंट अगर आप अच्छे से कर लेंगे, सातवां पॉइंट और लिख लो, मेक्स मेक सेल्फ नोट्स, सातवां पॉइंट। आठवां, मेक रॉन्ग सिमुलेशंस, जिस भी आपने रॉन्ग सिम्स में किया उसका सॉल्यूशन रीड कीजिए।
उसके पॉइंट को भी पढ़िए। उसके बाद टेंथ पॉइंट हम कह सकते हैं रॉन्ग एमसीक्यू में से उसको भी रीड करने के बाद उसके कॉन्सेप्चुअल नोट्स बनाइए। लेकिन इन सब के लिए काम की बहुत रिक्वायरमेंट है, वो है हार्ड वर्क। अगर आपने ये कर लिया तो एग्जाम देने के लिए तो आप कॉन्फिडेंटली जाएंगे, ये मैं आपको बोल सकता हूँ। दस, ये जो टेन पॉइंट एजेंडा हमने आज सेट किया है, और ग्यारहवां भी लिख लो, while practice use maximum time, maximum time. अभी प्रैक्टिस की बात कर रहा हूं, एग्जाम की बात ही नहीं कर रहा हूं मैं। अगर ये सारी चीजें आपने कर ली, और बारहवां पॉइंट लिख लो, रिसर्च फ्रॉम, कुछ पॉइंट ऐसे हो जाएंगे जिसमें आपको, देखो मैं अपने आप को भगवान नहीं मानता कि मेरा सब कुछ मेरे को आता है, ऐसा ऐसा बोलना मतलब अन-, अनादर होगा विद्या देवी का। टीचर भी सीखता है तो आप क्यों नहीं सीख सकते कि यार कोई पॉइंट ऐसा हो गया जिसके ऊपर आपको थोड़ी सी रिसर्च करना, तो रिसर्च करने में शर्माने की क्या जरूरत है। मैं खुद बोल रहा हूं, पब्लिकली बोल रहा हूं। ये सारी चीजें अगर आप करोगे, इसमें वन टाइम हार्डवर्क है, वन टाइम। कितना टाइम लगेगा ये सब करने के लिए आपको, एक पूरी यूनिट को, होल यूनिट को कितना टाइम लगेगा, जो आपने सबसे बड़ी यूनिट कभी कंप्लीट की, कितना समय लगेगा मुझे बताइए, कोई बता सकता है कितना समय लगेगा एक यूनिट को ऐसा कंप्लीट करने में, एक अंदाज कितना समय लगना चाहिए? मैं सच बताऊं, एक यूनिट के लिए आपको इतना समय के लिए ट्वेंटी फोर आवर्स से ज्यादा का समय नहीं लगेगा। ट्वेंटी फोर से thirty hours, twenty hours is sufficient इतना सब करने के लिए। बीस घंटे, अब वो बीस घंटे चाहे आप चार दिन में दे दो, पांच दिन में दे दो, या दो दिन में दे दो। दो दिन में देना तो इम्पॉसिबल है कि सर दो दिन में हम बीस घंटे पढ़ लेंगे तो उसका कोई फायदा नहीं है। तो मैं इसको फाइव आवर्स, फाइव डेज मानता हूं। तो पांच दिन एक यूनिट के लिए, तो बीस यूनिट के लिए कितने हो गए, सौ दिन, और सौ को डिवाइड कर दो तीस से, तीन महीने की स्टडी चाहिए, थ्री मंथ। ये सिंपल सा लॉजिक है, सारा डेटा एनालिटिक्स है। लेकिन अगर आपने वन टाइम हार्डवर्क में मक्कारी करी, सीधा वर्ड बोल रहा हूं, हार्श वर्ड, ऐसे वर्ड यूज नहीं करना चाहिए पब्लिक प्लेटफॉर्म पे, लेकिन मैं फिर भी कर रहा हूं क्योंकि मुझे आप लोगों का भला कराना है। अगर आपने ये करने में कोताही बरती, जिस दिन आप रिजल्ट देखेंगे वहां पर स्कोर लिखा आता क्रेडिट, और एक लिखा आता है पास और एक लिखा आता है नॉट पास, ऐसे लिखा आता है। अब आपकी चॉइस है कि आपको किधर जाना है। ये अगर आप नहीं कर सकते, ऑडिट पास नहीं कर पाएंगे आप। दुनिया में किसी से भी पढ़ लीजिए आप, कोई टीचर आके बोल दे कि मैं आपको पास करा देता हूं, मेरे से पढ़ लो, वो झूठ बोल रहे हैं। फिर ये बारह पॉइंट्स जो हैं, ट्वेल्व पॉइंट्स आपको सीपीए बनाने में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट। अभी सीपीए की बात मैं कह रहा हूं केवल ऑडिट में, हर चैप्टर के लिए अलग स्ट्रेटजी है, ये आपको करना पड़ेगा। लैंग्वेज के ऊपर कमांड आपकी जब तक आप टेक्निकल लैंग्वेज को नहीं पढ़ेंगे, बार बार नहीं पढ़ेंगे, नहीं आएगी परफॉर्मेंस। तो ये जो मैं आपको आज बता रहा हूं, कितने स्टूडेंट इसको कर लेंगे ये अपने आप में क्वेश्चन मार्क अगले तीन महीने के अंदर। पूजा गुप्ता जी, आपका स्कोर कितना आया था, जरा मुझे एक बार अनम्यूट किया है मैंने आपको।
सर सिक्सटी फाइव आया था फर्स्ट में।
सिक्सटी फाइव परसेंट। क्या गलतियां आपने अपने आप में ऑब्जर्व की हैं?
अ, सर वही थोड़ा सा इंडिपेंडेंस वगैरह में लॉजिकली यानी एरर्स करी थी, जैसे वो जो आपने बताया प्रीजुडिस, दो चार पॉइंट्स।
नंबर सिक्सटी फाइव आ गया, लेकिन आपको ये तो पता चल गया होगा कि सेवेंटी फाइव एटी कैसे पहुंच सकते हैं, ये बातों से आप।
हाँ हाँ, सेकंड टाइम फिर मेरा नाइन्टी स्कोर आ गया था।
हाँ, सेकंड टाइम आपका नाइन्टी आ गया। लेकिन आप मुझे बताइए, क्या आप ये इनमें से कोई प्रोसेस को फॉलो कर रहे हैं, इनमें से जो मैंने लिखा है?
हाँ सर, मैं एक्चुअली आपके लेक्चर्स कम से कम फिलहाल स्टार्टिंग में टू टाइम सुन रही हूँ, एंड मैं सेल्फ नोट्स भी फिर हाथ के हाथ बनाती हूँ आफ्टर लेक्चर, एंड आपके नोट्स जो अ, आप दे रहे हैं उसके अकॉर्डिंग वो भी रीड करके।
आपको अस्सी परसेंट अगर पहुंचना, आपको आपका कॉन्फिडेंस बढ़ाना है, तो ये दो पॉइंट मस्ट है, ये वाले। आपको जो भी आपके सिमुलेशंस रॉन्ग हो रहे हैं उसके, उसको पढ़िए, क्या मिस्टेक आपने करी उसको आप आपके नोट्स में जगह दीजिए।
हम्म।
जो पॉइंट्स आपके रॉन्ग हो गए, जैसे आज हम ये बात करें, अब जैसे अगर आप में इसमें से आपने कोई चीज मिस्टेक कर दी होगी, बीइंग फ्री, जैसे यही अगर हम बात करें, हैविंग नो प्रिजुडाइज, कोई पॉइंट, तो इसको आपने क्या करना है, अपने नोट्स में जगह देनी है।
ओके। मेरा ये पॉइंट रॉन्ग था।
ये बात आपको क्या करना है, ध्यान रखनी है। तो सिक्सटी फाइव आपका पहली बार में आ गया, that's good, वो पुअर की पोजीशन में नहीं है। सिक्सटी फाइव एक शुरुआत के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छी है, लेकिन देख लेना आपका तीसरी यूनिट में मैं आगे बोल रहा हूं कि अगर आपने ये फॉलो कर लिया, मैं आज आपको एडवांस में बोल रहा हूं, अगर आप ये बारह सिचुएशन को फॉलो करते हैं, इसमें से दो तो सिमुलेशंस के बाद में पता चलेगी रॉन्ग एमसीक्यू के कॉन्सेप्चुअल, ये ग्यारह पॉइंट्स अगर आप फॉलो करते हैं, मैं आपको आगे के बोल रहा हूं कि आपका स्कोर अगले में एट्टी के आसपास हो सकता है। ये मेरी आपसे, आपने बोला था ना सर मुझे इंप्रूव करना है, तो आप ये ग्यारह पॉइंट्स के ऊपर काम करके दिखाइए। ये ग्यारह पॉइंट्स पे आप काम कीजिए। जब थर्ड हमारा टेस्ट होगा वो लाइव नहीं होगा, मैं आपको बोलूंगा कि आज देना है पढ़ने के बाद, और फिर आप लोगों ने मॉक टेस्ट देना है। तो ये सारी सिचुएशन अगर आप सभी ने करी, सो मैं ये अंडरस्टैंड कर सकता हूं कि फिर आप लोग पास हो जाएंगे।
Sure sir.
लेकिन मैंने देखा है क्लास में कुछ लोग बिल्कुल हार्डवर्क करने के मूड में नहीं है। वो मालूम हार्डवर्क कब करेंगे, जब कोर्स हो जाएगा खत्म, और मेरी अगली बैच हो जाएगी शुरू, और फिर वो बोलेंगे कि सर हम 2024 में आपके स्टूडेंट थे, ऐसे कुछ मिलेंगे मुझे। तो मैं उन स्टूडेंट के लिए स्पेसिफिकली ये बात बोल रहा हूँ कि क्लास के साथ साथ पढ़ते जाइए, तभी आपको बेनिफिट मिलने वाला है, अदरवाइज इसका बेनिफिट नहीं मिलने वाला है। प्रियंका जी आपका कितना स्कोर था? प्रियंका जी भी चार्टर्ड अकाउंटेंट है, तो मैं बीच बीच में हाईलाइट करता रहता हूँ सीए लोगों को। प्रियंका हैं क्लास में? मैंने संडे का सेशन इसीलिए लंबा रखा हुआ है कि मैं आप लोगों से एटलीस्ट वीक में एक बार पर्सनल लेवल पर बात कर सकूं। एक सेकेंड जी, मैंने आपको अनम्यूट किया प्रियंका
हेलो।
जी। प्रियंका जी, जी बताइए।
हाँ जी सर, एक्चुअली मैं अपनी क्लासेस कंप्लीट नहीं कर पाई ड्यू टू मेरे ना बेटे की हेल्थ ठीक नहीं थी, तो ये वाला यूनिट मैं लगा ही नहीं पाई। मैंने स्टार्टिंग के दो लेक्चर ही लगाए थे, तो मैं आपको दो तीन दिन में जैसे ही मेरा कवर होता है पिछला, मैं फिर आपको रिपोर्ट भेजती हूँ।
ठीक है, तो आप कोशिश कीजिए ये जो आज मैंने 11 पॉइंट्स बताए उसको आप फॉलो कीजिए, और उसके बाद ही हम, क्योंकि अगर आप जल्दबाजी कर देंगे, सॉफ्टवेयर का मिसयूज कर देंगे, तो वो पढ़ना ना पढ़ना बराबर है।
जी जी जी
ये आपको I guess पहली यूनिट को करते से ही समझ में आ गया होगा कि एक इसमें एक अप्रोच जो है वो एक सिस्टमेटिक अप्रोच की रिक्वायरमेंट है।
जी
I guess ये बात तो आपको समझ में आई गई होगी डे वन से।
जी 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 सर, इसीलिए मैंने अटेम्प्ट नहीं किया क्योंकि मैं क्लासेस कुछ लगा भी ली, लेकिन मैं अभी रिवीजन नहीं कर पाई, तो इसलिए मैंने अटेम्प्ट नहीं किया।
तो आपका
मेरे को लगा कि मैं अगला यूनिट में बैठ जाती हूँ, मैं साथ साथ उसको करती रहूंगी revise. Ji, thank you sir.
Darshan, हम्म, दर्शन आपने कहा कि सर मैं इंप्रूव करने पर समझ नहीं आ रहा कि कैसे इंप्रूव करें, तो जरा मुझे बताओ क्या समझ में नहीं आ रहा, कैसे इंप्रूव करें, मैं ये भी जानना चाहता हूँ। कहाँ दिक्कत कहाँ आ रही है, क्या मिस्टेक हो रही है, थोड़ा सा जानना चाहूंगा पहले मैं।
हेलो।
जी
हाँ सर, आवाज
हाँ, आवाज आ रही है तुम्हारी मेरे को। मुझे ये बताओ एमसीक्यू में क्या स्कोर था अपना?
हाँ तो सर लाइक मेरे फंडामेंट सर एमसीक्यूज में भी स्कोर लाइक आपने जो स्ट्रेटेजी बताई थी ना लास्ट वीक जब अ, एक स्टूडेंट आए थे, तो लाइक मैं पहले अ, ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहा था,
जी। हम्म।
तो फिर मैंने उसको फाइव फाइव पे ऐसे डिवाइड किया, अभी कुछ दिन पहले किए थे।
हम्म।
तो उसमें भी मेरे लाइक तीन गलत हो रहे थे या दो गलत हो रहे थे मिनिमम, मतलब किसी किसी में चार।
हम्म। मुझे ये बताओ कि एक क्वेश्चन को करने में, पांच क्वेश्चन को करने में समय कितना लेते हो तुम, समय कितना लेते हो एक क्वेश्चन को सॉल्व करने में?
लाइक फिफ्टीन मिनट्स वगैरह।
पंद्रह मिनट तो बहुत ज्यादा हो गए कहीं ना कहीं एक क्वेश्चन को करने में पंद्रह मिनट ले रहे हो तुम एक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को करने में।
सो बट फिर मुझे रे- नहीं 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 एक क्वेश्चन को नहीं सर फाइव टू सेवन।
अच्छा, पांच क्वेश्चन को करने में पंद्रह मिनट तुम्हारा, मतलब तीन ढाई से तीन मिनट तुम एक क्वेश्चन करने में ले रहे हो। बट तुमने, मैंने देखा तुम कहीं कंसेप्चुअली थोड़ा सा लैक कर रहे हो।
हाँ।
लेक्चर को सुनने के बाद उसके थोड़े से नोट्स बनाओ, और तुम एकदम से सिमुलेशंस पे जंप मत करो। अभी तुम्हारे लिए स्ट्रेटजी बहुत डिफरेंट हो सकती है। तुम अभी पहले मुझे एमसीक्यू में एट्टी परसेंट लेकर आओ, then jump to the simulations, तब तुम्हारी स्ट्रेटजी थोड़ी सी बेटर होगी। चलिए, और किसी स्टूडेंट को मैं बात करना चाहूंगा। जानवी, अपना क्या स्कोर था बेटा, जरा लिखना चैट बॉक्स में, अपना स्कोर क्या रहा है? सिक्सटी रहा है, मतलब सिक्सटी वाली कैटेगरी में अपन आ गए हैं, सेवेंटी फाइव तक पहुंच जाओगे। और प्रेम केनी बेटा अपना कितना है? मुझे उम्मीद है तुम्हारा सत्तर, साठ, सत्तर तो आ ही जाना चाहिए। प्रेम केनी लिखो जरा तुम्हारा आंसर। पचास पचपन है, मतलब कहीं ना कहीं तुमने भी जल्दबाजी की है थोड़ी सी। और मिर्जा, मिर्जा इस्तेमाबुल बैग, अपना क्या स्कोर है? और कौन बच गया है? मुज्ताब एहसान, मुज्ताब एहसान अपना अपना जरा स्कोर लिखो जरा। राहुल, पंकज, अवतार, जरा मेंशन करो चैट बॉक्स में, जरा अपना अपना स्कोर मेंशन करिए, क्योंकि अभी हमारी दो यूनिट ही कंप्लीट हुई है, तो मैं नहीं चाहता कि जल्दबाजी में अपन इंप्रूवमेंट की रिक्वायरमेंट है राहुल तुम्हें। सो चलिए आई इस, इस अभी सिम्स पेंडिंग है। इस सेशन में मैंने आप लोगों को थोड़ा सा गाइड तो किया ही है, इस प्रकार के सेशन तो हमारे ओवर the period होते ही रहेंगे, लेकिन अभी आप लोगों को इंप्रूवमेंट करने की बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। नई यूनिट को हमने स्टार्ट स्टार्ट।